हेलो बच्चों, नमस्कार, स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल में। बच्चों, आज फसल उत्पादन का पेपर हो चुका है और पूरा Analysis में लेकर आ गया हूँ। बच्चों के फ़ोन कॉल्स भी आ रहे थे, मैसेज आ रहे थे कि सर Analysis, तो Analysis में लेकर हाजिर हूँ। आ, तो Analysis शुरू करने से पहले दो बातें मैं बता देना चाहता हूँ आपको। पेपर पूरा जो पढ़ाया वही आया, जो बताया वही आया, है ना। अब रही बात दो चार नंबर की, दो चार नंबर पाँच नंबर का तो आपको चाहे कोई सा भी पेपर कहीं कोई सा भी मास्टर पढ़ाता हो, आपको ऐसा ही आता है कि जो किसी को नहीं आता है, ठीक है ना, किसी किसी को आता है। मतलब वन परसेंट स्टूडेंट होते हैं जिनको हंड्रेड परसेंट आपका पूरा पेपर सॉल्व होता है, वन परसेंट स्टूडेंट, समझ रहे हैं ना, जो एमपी टॉप आते हैं उनको मालूम रहता है। लेकिन जो 95, 90 परसेंट तक बनाने वाले छात्रों, जो कहीं गलतियाँ जो होती हैं ना, तो गलतियाँ यही होती हैं कि कुछ थोड़ा बहुत जो है ना आउट आ जाता है, तो उससे थोड़ा सा टेंशन लेने की आवश्यकता नहीं है। अगर नब्बे पंचानवे परसेंट बन जाती है, ये क्या कम बात है आपकी, नब्बे भी बन जाए भैया, दस दस नंबर सभी में कट जाएँ, तो क्या ये कम बात है आपके लिए? बहुत बड़ी बात है। जो लोग पास नहीं हो पा रहे थे वो साठ साठ पैंसठ परसेंट सत्तर परसेंट बिल्कुल ईजी तरीके से बना रहे हैं, तो ये बहुत अच्छी बात। अच्छा, एक बात और बताना चाहता हूँ, अब आपका 12th मतलब पेपर हो चुके हैं, अब आपका फोकस एम पी पी ए टी पे होना चाहिए। और कल मैं एक वीडियो ऐसी लेके आ रहा हूँ कि 12th Agriculture छात्र अब आगे क्या करें। कल का वीडियो शाम तक आ जाएगा आपके पास कि 12th एजी छात्र अब क्या करना है, क्या प्लानिंग है, हम क्या कर रहे हैं, वो सब पूरी जानकारी के साथ कल हम मिलते हैं आपसे। बाकी आज हम आपको बता देते हैं पूरा Analysis, तो देख लीजिए बच्चों ये Analysis. तो बच्चों सबसे पहले हम सही विकल्प की बात करेंगे। आपका सही विकल्प सबसे पहला है इनार्चिंग प्रसारण विधि संबंधित है, किससे है? पपीता से, अमरूद से, अंगूर से या आम से। तो इसका आंसर सही था आम से। आम से इनार्चिंग में आम, आपका इनार्चिंग जो विधि है वो आम में की जाती है। बाकी आपको पता है पपीता आम बीज से होता है, अंगूर में टी बडिंग होता है और अमरूद में आपका क्या होता है आपको पता ही होगा। इसके बाद वाइटेसी कुल का फल कौन सा है? पपीता, अमरूद, अंगूर, आम। जी हाँ, अंगूर। अंगूर का कुल बायोटेसी और बॉटनिकल आपको पता ही है अंगूर का क्या है, वाइटिस वाइनिफेरा। आम का जन्म स्थान भारत, अफ्रीका, अमेरिका, थाईलैंड, सबको पता है भारत। आपको पढ़ा ये तीनों क्वेश्चन आपको देखे हैं आप लोग, वीडियो मैंने बनाया था ओटी का, उसमें पूरा बताया, आपको मालूम हुआ। आइसोप्रोट्यूरान रसायन इस खरपतवार के नियंत्रण में संबंधित किससे है? चिकोरी, गेहूं का मामा, सांवा, अमरबेल। तो आपको पता है आइसोप्रोट्यूरान जो है ना गेहूं के मामा को कंट्रोल करने के लिए ये आपका प्रयोग किया जाता है। इसके बाद है गन्ना फसल के बीज उपचार के लिए उपयोगी रसायन। गन्ना पांचवा, गन्ना फसल के बीज उपचार के लिए कौन सा रसायन है? एगलाल, थायराम, बाविस्टन, थायोडाइन। तो आपको पता है मैंने बताया था कि क्वेश्चन रट लेना, एगलाल या एरिटान, दो दवा बताई थी मैंने, तो एगलाल पूछ लिया गया है, ठीक है। सेविरेना रोट क्या है आपको पता है, सेविरेना रोट रोग है और ये किससे संबंधित है अच्छी प्रकार से बताया था कि बच्चों पूछा गया है, मटर से, गन्ना से, मशरूम से या चना से। आपको पता है सेविरेना रोट मशरूम का एक रोग है। तो ये थे आपके सही विकल्प कितने बच्चों के सही हुए हैं, ये मुझे फीडबैक आप ज़रूर दें। फीडबैक आपको ज़रूर देना है किसमें, कमेंट बॉक्स में कि हमारे कितना सही हुआ है, ठीक है। इसके बाद बढ़ते हैं हम लोग आगे। नेक्स्ट हम लोग बात करेंगे रिक्तिस्तान की। रिक्तिस्तान बहुत ईजी थे। पूसा नन्ना बताया था कई बार कि ये पूछा ही जाएगा। पूसा नन्ना उन्नतशील किस्म है, किसकी है पूसा नन्ना वैरायटी? सबको पता है ये पपीता की वैरायटी है। किसकी है? पपीता की वैरायटी है ये पूसा नन्ना। बहुत छोटी वैरायटी होती है बच्चों। मल्लिका का क्रॉस है, ये बच्चों को दिक्कत आई होगी, मैंने क्रॉस बताया था आपको याद हो अच्छी प्रकार से। जब मैं वो क्या पढ़ा रहा था आपको ध्यान हो, जब मैंने इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दिए थे तो उसमें एक क्वेश्चन दिया था कि भैया ये याद कर लेना, क्रॉस पूछे जा सकते हैं आम के। आम की वेराइटी है मल्लिका, आम की मल्लिका, और इसका जो क्रॉस है ये क्या था, नी एन डी एम था। एन मतलब नीलम, डी मतलब दशहरी, और क्या बन के तैयार हो गई थी मल्लिका। तो नीलम इंटू दशहरी जो लोग लिख कर आए हैं उनका सही है, नीलम इंटू दशहरी और बनकर मल्लिका आपकी तैयार थी, एन डी एम। डिहाइड्रेशन, जी हाँ बच्चों, डिहाइड्रेशन से सुखाने की विधि सबको पता है, इसमें मशीन से सुखाने की एक विधि है। फल सब्जियों को जो सुखाते हैं ना, किससे, मशीन से, उसको डिहाइड्रेशन कहा जाता है। गंटर चेन की लंबाई सबको पता है, गंटर चेन की लंबाई छियासठ फीट, सबका सही बैठे होंगे ये तो। दीमक का वैज्ञानिक नाम जिसने याद किया होगा उसे पता होगा, दीमक का वैज्ञानिक नाम पूछा है ओडोंटोटर्मस ओवेसस। क्या था? ओडोंटोटर्मस ओवेसस। ये आपको एलिमेंट ऑफ साइंस में भी बताया था मैंने, आपको याद हो तो, और यहाँ भी बताया था आपको। चश्मा चढ़ाना, ये आपका ओटी अकेला आपका जो है आउट है, ये मैंने नहीं बताया, झूठ नहीं बोलूंगा आपसे। चश्मा चढ़ाना एक अन्य नाम है, तो चश्मा चढ़ाना को हम लोग दूसरे नाम से भेंट कलम के नाम से भी जानते हैं। एक और नाम है इसका, वो याद नहीं आ रहा है, लेकिन इसको भेंट कलम भी कहा जाता है। एक और नाम है, अगर आप लोग को याद हो तो कमेंट कमेंट बॉक्स में लिखकर बता दें। बाकी भेंट कलम भी यदि लिख के आए हो आप लोग तो सही है, ठीक है ना। तो ये थे आपके रिक्त स्थान, बच्चों सभी के सही होंगे। अब बात करेंगे हम आगे जोड़ियों की बात करते हैं बच्चों, जोड़ियां कितने बच्चों की सही हुई है। देखिए सबसे पहले मटर, तो मटर इससे किससे मिलेगा, देखिए मटर, जी हाँ मटर का रोग दे रखा है, तो मटर का रोग है पाउडरी मिल्ड्यू। अब देखिए आगे मशरूम, मशरूम का किससे मिल रहा है, देखिए देखिए मशरूम कंपोस्टिंग से, जी हाँ कंपोस्टिंग खाद में इसको बनाया जाता है, बहुत बढ़िया। इसके बाद केला, देखिए केला का कुल दे रखा है म्यूजेसी, बहुत बढ़िया। मिलीबग, मिलीबग का कंट्रोल करते हैं हम चिपचिपे ट्रैप लगाकर, आम की फसल में ये मिलीबग लगती है। और मूंगफली का क्या दे रखा है, मूंगफली का रोग दे रखा है, टिक्का डिजीज, आपको पता है, ये एलिमेंट ऑफ साइंस में पूछा गया तो ध्यान हो आपको। तो मूंगफली का टिक्का रोग ये दे रखा है। अब एक एक्स्ट्रा था रवनीसी, ये किसी से नहीं मिल रहा है। ये वैसे क्या है मालूम है आपको, ये फैमिली है किसकी, बेर की, कोई लेना ही देना नहीं है जबकि, ठीक है। तो ये थी आपकी इस प्रकार की जोड़ी जो बच्चा करके आया उसकी आपकी सभी पाँच नंबर सही है, ठीक है। आगे देख लीजिए, आगे हैं आपके एक वाक्य में उत्तर। बच्चों ये किसमें कैसे करके आए आप लोग देखिए। मेंथा का कुल क्या है, सबको बताया था, मेंथा का कुल है लेमेसी। जो लोग करके आए होंगे उन्हें मालूम है, मैंने पढ़ाया है ओटीओ में। लेमेसी या लेवेटी भी सही है आपका, जो भी करके आया हूँ। सिट्रल घटक से संबंधित पौधे का नाम लिख दो। सिट्रल आपको पता है कौन से, लेमन घास से प्राप्त होता है, मैंने कई बार बताया था, कंफ्यूज मत हो जाना। सिट्रल सिट्रोनेला घास मत कर देना, मैंने बोला था कि लेमन घास ही करके आना, और देखो आगे भी गया। मशरूम का वैज्ञानिक नाम देखो ये भी आ गया आपका पिलोट, अब जिसका मशरूम का वैज्ञानिक नाम क्या करके आए हो आप लोग, क्या करके आए हो मशरूम का वैज्ञानिक नाम बताओ, मुझे तो अभी याद भी नहीं आ रहा, दिमाग से ही उड़ गया। सेविरे नरोड तो रोग है, रोड साज और काजू वो आयस्टर मशरूम का वैज्ञानिक नाम है। मशरूम का वैज्ञानिक नाम चलो कोई ना, बाकी मैंने पढ़ाया आपको मालूम है, लेकिन फिलहाल याद नहीं आ रहा, दिमाग से स्लिप हो गया, कोई बात नहीं। इसके बाद बीज रहित आम की किस्म का नाम बताइए। बीज रहित आम की किस्म थी सिंधु। सिंधु इस प्रकार की वेराइटी है जिसमें कि बीज नहीं बनता है। इसके बाद सफ़ेद मूसली का भी आ गया बॉटनिकल नेम। सफ़ेद मूसली का बॉटनिकल नेम क्या है? क्लोरोफाइटम बोरबिलियनम। क्या है? क्लोरोफाइटम बोरबिलियनम। तो बच्चों एक ओटी आपको जो है, एक ओटी, सिर्फ एक ओटी आउट ऑफ सिलेबस है। बाकी आप देख रहे हो कि जो भी है मैंने पढ़ाया है, आपने ओटी अगर पढ़े होंगे आपको जानकारी होगी, जिसने वीडियो देखा होगा उसको मालूम होगा कि जो भी पढ़ाया था वो पूरा का पूरा फंसा है। इसके बाद सत्य सत्य देख लीजिए बच्चों। सत्य सत्य हैं आपके फल एवं सब्जियों को समय के अनुसार सुरक्षित रखने की मुख्य पांच विधियां हैं। देखिए अगर हम बात करें मुख्य पांच विधियां, वैसे ये गलत है क्योंकि इसकी दो विधियां होती हैं, एक स्थायी और दूसरी अस्थायी। फिर स्थायी होती हैं वो पांच होती हैं और अस्थायी होती हैं वो भी आपकी पांच होती हैं। तो मुख्य रूप से अगर बात की जाए तो ये असत्य है, लेकिन ज़्यादातर कुछ लोग इसको सत्य बता रहे हैं। कुछ लोग जैसे जानकार, ज़्यादा जानकार लोग होते हैं वो ज़्यादा दिमाग चला रहे हैं कि पांच सही है, लेकिन नहीं, इसकी दो विधियाँ हैं मुख्य रूप से, स्थायी और अस्थायी। आप चेक कर सकते हो आपकी बुक्स में, आपको पता होगा एक स्थायी, फिर वो स्थायी पाँच होती है और अस्थायी भी पाँच होती है, वो बात एक अलग है। लेकिन अगर हम बात करें जनरली तो दो ही हैं। इसके बाद क्रॉस स्ट्रोक भू सर्वेक्षण से संबंधित नहीं है, ये भी आपका असत्य है, ये भी संबंधित है। एक एकड़ बराबर चार हज़ार साठ वर्ग फीट होता है, ये भी सही है। लहसुन का बांसपत्र एलियम सटाइम बिल्कुल सही है। अश्वगंधा का कुल क्रूसीफेरी बिल्कुल गलत है क्योंकि अश्वगंधा का कुल है सोलेनेसी। रतनजोत का पौधा बायोडीजल संबंध है, बिल्कुल सत्य है। तो इस प्रकार के अगर आपने सत सत किए हैं तो आपके छः ही नंबर सही है। ठीक है, तो ये थे आपके ओटी। अब बात करेंगे हम लोग क्वेश्चन आंसर की। देखो गन्ने की पीढ़ी बताई थी, चने की खुटाई नहीं बताई, पर कोई बात नहीं, चने की खुटाई, लेकिन गन्ने की पीढ़ी आपको बताई थी, याद हो तो। इसके बाद इसके लाभ भी एक पूछा है, बहुत बढ़िया। बीज प्रसारण बांस प्रसारण अंतर बताया था, इंपॉर्टेंट है भैया, बहुत इंपॉर्टेंट है, बोला था। कर्तन दाब का लंबा अंतर ये भी बताया था, अथवा वाला भी बताया था। इसके बाद हम बात करें अंगूर में निफिन पांडल प्रणाली, दोनों के बारे में मैंने बोला था कि इनको थोड़ा सा देख के जाना भैया। पपेन के लाभ आ गए, चलो ये तो आ गया पूरा का पूरा। आम में एकांत फल अच्छी तरह बताया था कि भैया आएगा। आम और संतरा का बॉटनिकल नेम पूछ लिया, बोला था बॉटनिकल नेम जरूर याद कर लें आप लोग। सुखाना निजिकल मंत्र बोला ही था कि आएगा, कैनिंग बोटलिंग में बोला था आएगा, दो सब बताया है जितना भी मैंने बताया पूरा फंसा। मिश्रित तथा यौगिक उर्वरकों में कोई दो अंतर, ये नहीं बताया, ये क्वेश्चन नहीं बताया। ग्यारह वाला क्वेश्चन, दोनों ही क्वेश्चन मैंने नहीं बताए थे इंपॉर्टेंट में, पर कोई बात नहीं, अच्छा था। मिश्रित और यौगिक उर्वरक में डिफरेंस एक जैसे ही होते हैं, या तो कोई खास अंतर आप लोग इसको गलत कराए होंगे मुझे। बेसल ड्रेसिंग और टॉप ड्रेसिंग अगर कराए हुए तो ठीक है आप लोग। टॉप ड्रेसिंग क्या होती है, खड़ी फसल में फर्टिलाइजर छिड़क के दिया जाता है टॉप ड्रेसिंग में। बेसल ड्रेसिंग सिंचाई के साथ आप लोग क्या करते हो, उर्वरक देते हो उसको बेसल ड्रेसिंग, ठीक है ना। तो वो था, नहीं हुआ होगा, हो सकता है ये कट गया हो, चलो कोई बात नहीं। Potassium chloride, potassium sulphate, potash तत्व की परिस्थिति को मैंने बताया था कि पोटास वाले फास्फोरस और नाइट्रोजन तीनों की आप लोग मात्रा जरूर याद रखें। पोटेशियम क्लोराइड में कितनी होती है, साठ परसेंट, पोटेशियम सल्फेट में कितनी होती है, लगभग छियालीस होती है कि अड़तालीस बावन, कंफर्म नहीं है, है ना। तो ये आप लोग कराए होंगे। अमोनियम सल्फेट का किसान खाद में नाइट्रोजन परसेंट पूछ ली, अमोनियम सल्फेट में बीस पॉइंट छः होता है, किसान खाद में पच्चीस परसेंट होता है, ये करके आ गए हैं तो ये सही है। बहुत सिंपल आपका पेपर था। आगे बात करें खरपतवारों की विशेषता, बोला था भैया रट लेना, और संबंधित खरपतवार की परिभाषा भी आ गई, चलो बढ़िया। लेकिन खरपतवार की विशेषता आप लोग करके आए हो गए, दो नंबर ये सही है। देख रहे हैं आप लोग, आपका बिल्कुल पूरा का पूरा पेपर फंसा है, जो लोग करके आए हैं उनका सही है। भारत के प्रमुख तीन शोभाकारी उद्यान नाम कोई भी लिखे आए होंगे आप लोग, सिंपल था। हरियाली की परिभाषा आ गई, चलो ये बोला था मैंने परिभाषा, दो विधि देखो लगाने की दो, टर्फिंग मेथड और प्लास्टिक में दो अंतर बता रहा था ना, वो आ गया और कुछ नहीं है। इसके बाद सहकारिता बोला था कि भैया सहकारिता या सिद्धांत देख लो, आधारभूत सिद्धांत पूछ ली कि नहीं, डेफिनेशन भी पूछ ली, कोई बात नहीं। ये देखो प्राथमिक सहकारी समिति क्वेश्चन बताया था, आंसर नहीं बताया था कि भैया देख लेना, चैप्टर नंबर अठारह बताया था कि नहीं, याद हो आपको तो वीडियो देखा होगा तो याद होगा। ये कौन सा है, पादप पोषक तत्वों की अनिवार्यता की तीन कसौटी, ये और मृदा पोषक तत्व प्राप्त होने की कोई तीन साधन, तो ये लिखे आए होंगे आप लोग। वैसे ये बताया नहीं था क्योंकि ये क्या पूछ लिया उन्होंने, नाइट्रोजन फास्फोरस प्रोडक्ट कारक किसी की नहीं पूछा, कोई बात नहीं। ये थोड़ा सा गड़बड़ फंस गया बच्चों को, यहाँ भी थोड़ी सी गलती हुई हो सकती है अपन को, हो गई होगी बच्चों से, है ना, क्योंकि नहीं तो आप लिख नहीं पाए होंगे, क्योंकि देखो इसमें आप अगर लिख के आए होंगे तो कुछ लोगों ने दिमाग चलाया वो तो लिख के आए होंगे, नहीं तो नहीं लिख पाए होंगे, यहाँ पे प्रॉब्लम हुई होगी थोड़ा सा बच्चों, कोई बात नहीं। खाद उर्वरक में अंतर, ये तो बिल्कुल रटा था आपको, हरी खाद केंचुआ नाडे परिभाषा आ गई, कोई बात नहीं, उसको कर आया हूँ। जल निकास की आवश्यकताएं आ गई, दो मैंने जल निकास या जल निकास की परिभाषा और तीन प्रणालियाँ, ये कर आए होंगे आप इस क्वेश्चन को जरूर, ठीक है। तो अठारह क्वेश्चन कंप्लीट, ये बीसवा क्या पूछ लिया, ये क्वेश्चन, ये क्वेश्चन थोड़ा गड़बड़ कर गया बच्चों, क्योंकि ये जो कहा था वो नहीं आया, पाँच नंबर का यहाँ गड़बड़ हुआ है।
और दो नंबर का वहाँ गड़बड़ हुआ है, तो लगभग पाँच सात नंबर का जो है गड़बड़ हुआ है, बाकी तो आपका सही। अरहर की और देखो धान की खेती आ गई। तो बच्चों बहुत सिंपल पेपर था, अगर पाँच सात नंबर का जो है इधर उधर आया है। अब इधर उधर अगर आपने बनावट के लिखा होगा तो आपके ये ना पैंसठ नंबर कहीं नहीं गया, अगर आपने वैसे भी लिखा होगा तो। अगर आपने इतना पढ़ा, मेरे वीडियो से पढ़ा होगा। अब मैं आपसे एक अपेक्षा करता हूँ कि सभी बच्चे एम पी पी ए टी की तैयारी करें, घर कोई ना बैठे। कल मैं इस पर एक वीडियो बना रहा हूँ एम पी पी ए टी के लिए। दूसरा ये भी मैं कहना चाहूँगा कि अपने भाई हों, अपने बहन, जो भी अपने मित्र, सभी को हमारे यूट्यूब चैनल के बारे में जरूर बताएं। 12th agriculture और एम पी पी ए टी की पूरी तैयारी कराते हैं, ठीक है ना। सभी चीज़ आपको पता है किस प्रकार से हम पढ़ाते हैं, तरीका क्या है, सब जानकारी है आपको, है ना। ठीक है, तो बच्चों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार। ये ज़रूर बताएं कितने नंबर आपके बन रहे हैं।